जबलपुर में उमरिया जिले में 26 सितंबर को गौडवाना गरतंत पार्टी द्वारा जन जाती है मंत्री मीनर सहं के खिलाब प्रदशन कर रही कारी करताओं पर पुलिस द्वारा किये गए लाठी चार्ज में कई लोग घायल हुए इस तोरान प्रदशन कारी आक्रोशित हो गए और पुलिस पर पत्राओ कर दिया जिसमें कई पुलिस कर्मी घायल हो गए पुलिस द्वारे इस घटना में गौडवाना गर्तंत पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता रादेशाम काकोडिया सहित आधा सैक्रा लोगों को ग्राफतार किया गया पुलिस के इस रवये से गौडवाना पार्टी के लोगों ने प्रदेश भार में राज जिपाल के नाम ग्यापन देकर इस घटना की उच्छ इस्तरिये जांस की मांगी है जबलपुर में भी पार्टी के लोगों ने जिला कलेक्टर को राजपाल के नाम ग्यापन दे कर इस खटना की निश्पक्षुजाज कराने की मांग की है गौडवाना गर्तंत पार्टी जबलपुर के जिला अध्यक्ष मोहन उईके ने कहा कि जन जाती है कार्यमंत्री मीना सेह के खिलाब पाची के लोग आंदोलन कर मंत्री से 100 करोड का हिसाब मांग रहे थे इसी दोरान पुलिस ने लाठी चार्ज कर दिया जिसमें पाची के कई कारेकरता घायल हुए है मोहन उईके ने आगे कहा कि पुलिस पर जो हमला हुआ है उसके पीछे पार्टी कारिकरताओं को उकसाया गया तब ही वो आक्रोशित हो गए मोहन उईके ने ये भी कहा कि मधुमक्की के चच्छत्य को पथर मारोगे तो काटेंगी जबलपूर से बाजित खान की रिपोर्ट वहां की जंजाती मंतरी मीन सिंग जी के खिलाब एक आंदूलन शेड़ा था जिन्होंने उसमें सो करोड का गवन किया है उसका हिस्ताम मांगने के लिए हमारे कायकरता पदादीकारी के वहां पर एक आंदूलन कर रहे थे वो भी सांती पुर तरीके इसका रहे थे परन्तु कि भिज़्ट सरकार की भिष्ट मंतरी के मंसे से उन्हों ने इस आंदूलन को उक्सानी कोई हश की और हमारे कोई भी ऐसा अपरादिक प्रवेत्ती का अभी तक पतादिकार जी नहीं है उकसाए गया है तो वह सकता है हमारी बेटियों साथ में बच्चों के साथ मार पीट गई है तो इसको बड़ास करें है कि हमारे लगभग वहां से 30-40 गायल हुए है और पुलिस करिमी भायल हुए है अभी उनका एलाज तो नहीं चलना है और बागी लोगों को जो मैन मैन है उनको चिन्नित का नाम चिन्नित